क्या आपका भी कोई फ़ोन लॉक हो गया है? और यदि वो रियलमी का हैंडसेट है, ओप्पो का है, वीवो का है, तो आप सही वीडियो पे आए हैं। यहाँ आप अपने Realme, Oppo, Vivo हैंडसेट को बड़े आराम से अनलॉक कर पाएंगे कुछ ही सेकंडों में। तो बस इस वीडियो को पूरा देखिएगा तो गारंटी है कि आप अपने फ़ोन को अनलॉक कर पाइएगा। यदि आपने हल्का भी इसे मिस करके देखा, स्किप करके देखा या बढ़ा के देखा, तो इसकी भी गारंटी कि आप अपने फ़ोन को अनलॉक नहीं कर पाएंगे। तो चलिए, मैं हूं अभिषेक सिन्हा और आप देख रहे हैं रिव्यू Revealed। तो आज के इस वीडियो में आप ये जानेंगे कि आपके पास यदि कोई भी रियलमी का हैंडसेट है, ओप्पो का, वीवो का, सस्ता से लेकर महंगा तक, तो बस उससे एक 30 सेकेंड के ट्रिक है, उससे आप उसे अनलॉक कर पाएंगे। और यदि आप एक दुकानदार हैं तो इसी 30 सेकेंड में आप बहुत सारे पैसे भी बना सकते हैं। तो इस वीडियो को पूरा देखने के लिए आपको बस थोड़ा सा आपको पेशेंस रखना होगा। तो चलिए बिना देर के इस वीडियो को शुरू करते हैं। जैसा कि देख रहे हैं, मेरे हाथ में एक हैंडसेट है जो कि लॉक है। लाइव मैं आपको करके दिखाऊंगा तभी आपको विश्वास होगा। बहुत सारे लोगों का कमेंट आता है कि आपने मतलब ऑलरेडी ये, ये अनलॉक हैंडसेट है और आपने बस जस्ट एक बना दिया है, पर ऐसा नहीं दोस्तों। आप यहाँ लाइव देखिए, ये हैंडसेट लॉक है। मैं इसमें जो पुराना पासवर्ड है वो डाल रहा हूँ 128096 और देख रहे हैं आप ये नहीं खुल रहा है। जैसा कि हमारे जो कस्टमर है इस हैंडसेट के, उन्होंने बताया था पासवर्ड, वो इसमें नहीं ले रहा है। तो अब आपको आगे क्या करना है, तो सिंपल सी बात है, आपको यहाँ पे क्लिक करना है सिर्फ और सिर्फ ये जो जहाँ आपसे मांगा जाएगा पासवर्ड यहाँ पे आना है। और एक गलती पहले मैं आपको वार्निंग देता हूँ कि यहाँ आपको मेनी बार मतलब बहुत बार आपको गलत पासवर्ड ट्राई नहीं करना है, नहीं तो आपका फ़ोन एक तो खुलेगा नहीं, लेकिन आपका परमानेंटली लॉक हो जाएगा। और उसके बाद आपको सर्विस सेंटर में ही जाना होगा जहाँ आपसे हज़ार रुपये तक चार्ज कर दी जाती है। तो उन पैसों को बचाइए और इस वीडियो को पूरा पेशेंस के साथ देखिए, तो आप भी अपने फ़ोन को लॉक कर पाएंगे। अब बात करते हैं मेन टॉपिक की, यानी कि मेन पॉइंट पे आते हैं। तो ये जो मैं ट्रिक बताने वाला हूँ, इसी ट्रिक का इस्तेमाल आपके रियलमी सर्विस सेंटर वाले भी करते हैं। तो आप, आ, आप बेफिक्र रहिए, आपका फ़ोन अनलॉक हो जाएगा। और एक यदि मैं बोनस पॉइंट की बात करूं तो आपका कोई डाटा भी लॉस नहीं होगा। जी हाँ दोस्तों, आपने सही सुना। आपने कई बार हमारे बहुत सारे चैनल पे हमारे आ, मतलब कमेंट आते हैं कि सर हमारा फ़ोन तो लॉक लॉक तो हट गया, अनलॉक हो गया, लेकिन मेरा डाटा लॉस हो गया। लेकिन आज के इस ट्रिक से आपका डाटा भी लॉस नहीं होगा। इवन कि आपका कोई एप्लीकेशन, फोटो, डॉक्यूमेंट, आपका सारा आपका एज it is रखा रहेगा और आपका फ़ोन भी अनलॉक हो जाएगा। तो इस ट्रिक को पूरा ध्यान से देखिएगा दोस्तों। अब आपको करना क्या है, सिंपल आप यहाँ पे जहाँ पे पासवर्ड डालते हैं, यहाँ पे एक आपका ऑप्शन दिखाता है जो कि इमरजेंसी कॉल्स का होता है। जी हाँ, ये देख रहे हैं आप नीचे में जहाँ पे मेरी उंगली यहाँ पे ब्लिंक कर रही है। आपको इसी इमरजेंसी कॉल्स वाले को सिर्फ ऑप्शन को दबाना है। जैसे उसे दबाएंगे आपका इमरजेंसी कॉल्स वाला नया पेज खुल जाता है। अब इसी पेज पे आपका सारा काम होगा फ़ोन को जब आपको अनलॉक करना है। तो सर्विस सेंटर वाले करते क्या हैं कि यहाँ पे एक कोड डालते हैं जिससे उनका अनलॉकिंग मोड आपका ऑन हो जाता है, एक्टिव हो जाता है। वो जो कोड है मैं ध्यान से बता रहा हूँ, ध्यान से देखिएगा। यदि आप भूल जाते हैं तो इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। वो है star Hash eight double nine hash. अभी मैंने हैश दबाया नहीं दोस्तों, बहुत सारे लोग बस star hash eight double nine डाल के चेक करते हैं, लेकिन वो भूल जाते हैं कि मैंने लास्ट में भी हैश दबाया था। अब वो क्यों भूलते हैं? क्योंकि वो वीडियो को बढ़ा बढ़ा के देखते हैं। तो मैंने कहा था ना कि यदि आप बढ़ा के देखेंगे तो गारंटी अपने फ़ोन को अनलॉक नहीं कर पाएंगे। अब आपको करना क्या है, star hash eight double nine hash आपको दबाना है, प्रेस करना है। तो जैसे ही मैंने यहाँ पे हैश दबाया, आपका इंजीनियर मोड ऑन हो गया, आप अपने फ़ोन को अनलॉक कर सकते हैं। लेकिन यहाँ भी कुछ स्टेप बाकी है। वो जो पहला स्टेप है वो है आपको इस सारे ऑप्शन में आपको मैनुअल टेस्ट को फाइंड आउट करना है, यानी कि खोजना। अब देखिए यहाँ पे कहाँ पे मैनुअल टेस्ट लिखा है उसे खोजेंगे। आपके फ़ोन में ये नंबर फोर पे होगा, क्योंकि ये हर एक फ़ोन में नंबर फोर पे ही आता है। तो चलिए यहाँ पे जो मैनुअल टेस्ट लिखा है इसे हम क्लिक करते हैं, लेकिन आपको किसी और भी ऑप्शन पे क्लिक नहीं करना है, वरना आपका फ़ोन और ठीक होने के बजाय और ज़्यादा ख़राब हो जाएगा, आपकी सेटिंग गड़बड़ा जाएगी। तो आपको जो मैं बताऊँ वही आपको क्लिक करना है। तो चलिए यहाँ पे मैनुअल टेस्ट को क्लिक करते हैं। जैसे मैंने क्लिक किया, आपका नया नया ऑप्शन आपको देखने को मिल रहा है, जो कि हमें फ़ोन को अनलॉकिंग की तरफ ले जा रहा है, जहाँ पे हमारा फ़ोन अनलॉक हो जाएगा। तो ऐसे आपको राइट स्वाइप करते हुए सबसे लास्ट वाला जो ऑप्शन है अदर का, वहाँ आपको जाना है। अब इस अदर वाले ऑप्शन में आपको टोटल पाँच ऑप्शन देखने को मिल रहे हैं। इन पांचों ऑप्शन में आपको सिर्फ दो ऑप्शन पे काम करना है, जो कि आपका फ़ोन अनलॉक कर देगा। पहला है की स्टेटस और दूसरा है मेन बोर्ड वर्सन। जी हाँ फ्रेंड्स, लेकिन यहाँ पे जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है वो है इसका मेन बोर्ड वर्सन। आप यहाँ देख सकते हैं, मैंने फ़ोन को जूम किया, यहाँ पे मेन बोर्ड वर्सन हमें दिखा रहा है वी वन पॉइंट वन। जी हाँ, यदि आप भी अपने फ़ोन में चेक करिए, यदि आपका मेन बोर्ड वर्सन भी वन पॉइंट वन है तब तो आप इसी ट्रिक से उसे अनलॉक कर पाएंगे। यदि इससे डिफरेंट है तो आपका फ़ोन अनलॉक नहीं होगा। हो सकता है हो भी जाए, लेकिन ज़्यादातर चांस है कि आपका फ़ोन अनलॉक नहीं होगा। तो आपको करना क्या है कि आपको पहले मेन बोर्ड वर्सन को सेम आपको वी वन पॉइंट वन आपको करना होगा, लाना होगा ज़बरदस्ती। वो कैसे आएगा वो मैं बताऊंगा, वो, अ, आपके जो कमेंट आएंगे उसका रिप्लाई में मैं आपको बता दूंगा। वो छोटी सी एक ट्रिक है जिससे आपका मेन बोर्ड वर्सन भी वन पॉइंट वन हो जाएगा। तो जल्दी से आप चैनल को सब्सक्राइब करते हुए कमेंट कीजिए, तो हमारी टीम आपको उसका रिप्लाई दे देगी। एक बात और दोस्तों, बहुत से लोग कमेंट तो कर देते हैं लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हैं, तो उस केस में हमारी टीम उनको सपोर्ट नहीं करती, क्योंकि सब्सक्राइब करना फ्री होता है, इसके लिए आपके जेब से कुछ जाता नहीं है। तो आप जब फ्री में ट्रिक सीख रहे हैं तो फ्री में आप सब्सक्राइब भी चैनल को कर सकते हैं। तो चलिए जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट में बताइए कि आपका, अ, कंपनी कौन सा है और आपका मेन बोर्ड वर्सन क्या आ रहा है। तो चलिए फिलहाल तो यही मान के चलेंगे कि आपका मेन बोर्ड वर्सन यही सेम है वी वन पॉइंट वन। तो आगे क्या करना है, आगे आपको जो सबसे लास्ट ऑप्शन है रीडिंग रीसेट कंप्लीट इंडिकेटर, इसे आपको दबाना है। जैसे इसे दबाएंगे आपका पास यहाँ पे लिखा हुआ आ जाएगा। इसका मतलब कि आप अपने अनलॉकिंग की तरफ जा रहे हैं, आपका वो अनलॉकिंग मोड आपका, अ, जाने के लिए आपको पास मिल गया है। अब आपको यहाँ पे एक बार बैक करना है और मेन बोर्ड वर्सन जहाँ पे ये लिखा हुआ वी वन पॉइंट वन, इसे आपको सिर्फ एक बार दो सेकंड के लिए होल्ड करके क्लिक करना है। तो चलिए वो भी काम कर लेते हैं। मैंने दबाया वन टू और छोड़ दिया। याद रखिएगा दो से तीन सेकंड नहीं होना चाहिए, एग्जैक्ट तीन, अ, दो सेकंड पे ही आपको इसे छोड़ देना है। अब आपका फ़ोन जो है अनलॉकिंग मोड आपका एक्टिव हो गया है, जिससे आपका फ़ोन अनलॉक हो जाएगा। बस एक लास्ट स्टेप हमारा जो जो बचा हुआ वो है की स्टेटस को क्लिक करना। तो, तो, तो चलिए इसे भी क्लिक कर देते हैं। जैसे ही हम की स्टेटस को क्लिक करते हैं, आपके फ़ोन का सारा pin, pattern, password, face lock, fingerprint सारा आपका हट जाएगा, क्रैक हो जाएगा, अनलॉक हो जाएगा। इसका मतलब आपका फ़ोन अनलॉक हो चुका है। अब आपको इसके टेस्टिंग के लिए बैक में जाना होगा, तो चलिए वो भी कर लेते हैं। मैंने एक बार बैक किया, दो बार किया और तीसरी बार कर रहा हूँ और आपका फ़ोन अनलॉक हो गया लाइव।